Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है आपका, किसी गांव की जनसंख्या पाँच परसेंट घट जाती है। देखिए दोस्तों, किसी भी गांव की जनसंख्या पहले हंड्रेड परसेंट होगी, कितनी होगी दोस्तों, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हंड्रेड परसेंट होगी सबसे पहले। उसमें से क्या होगा दोस्तों, पाँच परसेंट घट गई। जब पाँच परसेंट घट गई तो कितनी बचेगी, नाइन्टी फाइव परसेंट बचेगी। समझ में आ गई दोस्तों बात। यदि वह जनसंख्या तीन हजार अधिक होती, कितनी अधिक होती दोस्तों, तीन हजार अधिक होती तो जनसंख्या में दस परसेंट की वृद्धि हो जाती। पहले कितनी है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट, और कितने की वृद्धि हो जाती, दस परसेंट की, तो कितना हो जाता दोस्तों, दस परसेंट की वृद्धि हो जाता, एक सौ दस परसेंट हो जाता। यहाँ पर क्या करा है, जनसंख्या तीन हजार अधिक होती। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर पहले पचानवे परसेंट, बाद में कितना है एक सौ दस परसेंट। कितने की वृद्धि है परसेंट में, परसेंट में आप चेक करेंगे तो कितने की वृद्धि है, पचानवे से एक सौ दस, पंद्रह परसेंट की वृद्धि है। और यहाँ पर कितनी वृद्धि है, तीन हजार की वृद्धि है। तो आप कह सकते हैं दोस्तों पंद्रह परसेंट बराबर तीन हजार। क्लियर है। आपसे पूछ रहा गांव की मूल जनसंख्या, टोटल जनसंख्या पूछ रहा, मतलब हंड्रेड परसेंट का मान आपसे पूछ रहा है। जब पंद्रह परसेंट बराबर तीन हजार तो हंड्रेड परसेंट बराबर दोस्तों कितना आएगा, ये तीन हजार रहेगा। ठीक है, पंद्रह कहाँ जाएगा, बटे में आ जाएगा। हंड्रेड परसेंट का मान निकालना है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसे कटाइए, ये कट जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, दो जीरो बचेंगे। दो सौ का मल्टीप्लाई सौ में करेंगे, दो एक कम कितना हो जाएगा, दो, दो जीरो दोस्तों ये वाले लिखेंगे, दो जीरो ये वाले लिखेंगे। कितनी होगी गांव की जनसंख्या, मूल संख्या बीस हजार। सी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं ये प्रश्न सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। जनसंख्या वाले प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, कभी जनसंख्या में वृद्धि पूछी जाएगी, कभी कमी पूछी जाएगी, कभी दो साल बाद का पूछा जाता है। तो इस तरह के सभी प्रश्न मैं करा चुका हूं दोस्तों। चैनल की प्लेलिस्ट में आप जाइए, आपको सभी वीडियो वहां से मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, और दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है। इस तरह के प्रश्न एग्जाम में जब पूछे जाते हैं तो स्टूडेंट फंस जाता है, लेकिन आज के बाद नहीं फंसेंगे, ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। एक कपड़े के व्यापारी ने अपने आधे कपड़े चालीस परसेंट लाभ पर बेचे और शेष के आधे चालीस परसेंट हानि पर बेचे और शेष कपड़े लागत मूल्य पर बेच दिए। पूरे सौदे में उसे कुल कितना लाभ या हानि हुई, ये पूछा। देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, कोई भी व्यापारी है, मान लीजिए उसके पास सौ कपड़े हैं और 100 कपड़े का जो लागत मूल्य है वो भी 100 रुपये है। ठीक है, जब हमें कोई वस्तु नहीं दी जाती है, रुपए नहीं दिए जाते हैं, तो हम उसे क्या मानते हैं, 100 मानते हैं। मान लीजिए किसी व्यापारी के पास 100 कपड़े हैं और उनका लागत मूल्य कितना है, 100 रुपये है। अब देखिए क्या कह रहा क्वेश्चन में, एक कपड़े के व्यापारी ने अपने आधे कपड़े, कपड़े कितने दोस्तों उसके पास 100, और उनके आधे कपड़े की बात कर रहा तो 100 के आधे कितना हो जाएगा दोस्तों, 50 हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। आधे कपड़े 40% लाभ पर बेचे, आधे कपड़े कितने बेचे, 40% लाभ पर। लाभ की बात क्या होती है दोस्तों, 100 में प्लस करके लिखते हैं लाभ को, तो 40 की बात कर रहा है, इसका मतलब 140% का मतलब बटे में 100। ठीक है, ये जीरो से ये वाला जीरो गया, ये वाला से जीरो जीरो, चौदह पंजे कितना हो गया, 70। इसका मतलब 40% लाभ हुआ, 70 रुपये उसको मिल गए। अब 100 कपड़े थे, 100 में से आधे की बात तो हो गई, आधे बचे कितने, 50। शेष कितने बचे उसके पास, 50। शेष के आधे 40% हानि पर, यहां पर सुनिए, 100 कपड़े थे उनके आधे की बात तो हो गई, शेष कितने बचे आपके पास, 50। अब कह रहा शेष के आधे, तो शेष आपके 50 है, शेष के आधे कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा। शेष के आधे 40% हानि पर बेचे, शेष के आधे कितने, 40 पर हानि पर, हानि की बात कर रहा तो 100 में से घटा के देंगे, तो 40 को घटा देंगे, 100 में से कितना बचेगा, 60% का मतलब बटे में 100 आ जाएगा दोस्तों। क्लियर हुई इतनी बात। इसको कटा लेंगे। अब देखिए इसको जब कटाएंगे तो ये कटेगा 25 एकम 25, 25 चौके 100। ठीक है, 4 से कटाएंगे 60 को, 15 बार में कट जाएगा, ये भी कट गया। तो जब 25 आधे कपड़े 60% पर बेच रहा है तो 15 रुपये से फिर भी मिल रहे हैं। फिर क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि शेष कपड़े लागत मूल्य पर बेच दिए। देखिए यहाँ पर 100 कपड़े थे, उसके आधे 40% लाभ पर, ठीक है, जो शेष बचे थे फिर उसके आधे साठ चालीस परसेंट की हानि पर कर रहा है। तो शेष कितने बचे आपको दोस्तों, 25 ही तो बचे। क्लियर है, कितने बचे, 25। 25 की कह रहा है वो कि लागत मूल्य पर बेचे। जब 100 कपड़ों का लागत मूल्य 100 रुपये है तो 25 का लागत मूल्य दोस्तों कितना हो जाएगा, 25 हो जाएगा। क्लियर है। अब इसमें क्या कह रहा है कि पूरे सौदे में उसे कुल कितना लाभ या हानि हुई। देखिए जब आधे कपड़े उसने 40% लाभ पर बेचे, कितने मिले, सौ सत्तर रुपये मिले। फिर कितने मिले उसे दोस्तों, 40 पर हानि बेचने पर 15 रुपये मिले। और शेष को जो बचे हुए को लागत मूल्य पर बेच रहा है तो 25 में बेच रहा है, तो सबको जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 70 और 15 पिचासी, पिचासी में 25 जोड़ेंगे 110, कितना हो जाएगा दोस्तों, 110 हो जाएगा। तो पहले लागत मूल्य कितना था, 100 रुपये है, और 100 रुपये से कितना हो गया, 110 हो गया। क्लियर है। तो लाभ कितना हो रहा है उसे, 10% का लाभ हो रहा है या नहीं हो रहा, यही हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर, 10% लाभ, सी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। मैं उम्मीद करता हूं सभी को ये प्रश्न बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन दोस्तों ये बहुत अच्छा है। ठीक है, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, ए तथा बी किसी कार्य को 12 तथा 18 दिन में पूरा कर सकते हैं। ए कार्य को आरंभ करता है तथा उसके बाद वे बारी बारी से एक दिन एक दिन करके कार्य करते हैं। कार्य कितने दिन में पूरा होगा? ठीक है दोस्तों, देखिए यहाँ पर आपका ए है, वो कितने समय में कर रहा है काम को? 12 दिन में कर रहा है। बी है कितने समय के बाद? 18 दिन में कर रहा है। अगर हम दोनों का एलसीएम ले लेंगे दोस्तों तो दोनों का एलसीएम कितना आएगा? 36 आएगा। 36 को 12 से कटा देंगे 3 बार और 36 को 18 से कटा देंगे 2 बार। इसका मतलब ये है कि आपका जो ए है एक दिन में 3 काम करता है तो 12 दिन में टोटल 36 काम कर देगा। जो एलसीएम निकल के आता है वो आपका टोटल काम होता है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन को समझिए भी क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है यहाँ पर कि एक कार्य को आरंभ करता है, ए कितना करता है एक दिन में 3, मतलब कार्य को कौन आरंभ कर रहा है दोस्तों? कार्य को ए काम आरंभ कर रहा है। ए आएगा सबसे पहले काम करने के लिए, 3 काम करेगा, एक दिन में 3 कर रहा है। ठीक है, आरंभ करता है तथा वे बारी बारी से कार्य करते हैं। ए काम खत्म करके अपना 3 चला गया, फिर आएगा कौन काम करने? बी आएगा। बी एक दिन में कितना करता है? 2, तो 2 करके चला जाएगा। तो एक दिन इसने किया, एक दिन इसने किया, तो कितने हो गए टोटल? अगर हम जोड़ देंगे तो टोटल हो गई है 2 दिन। ठीक है, और 2 दिन का काम कितना है टोटल जोड़ देंगे, 2 दिन का काम कितना हुआ दोस्तों? 5। तो 2 दिन का काम है दोस्तों ये आपका 5। दोनों मिलकर 2 दिन में कितना कर रहे हैं? 5 काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इस 36 को करने में कितना समय लेंगे? 5 से आप डिवाइड करेंगे कितनी बारी जाएगा? 5 सत्ते 35 जाएगा। क्लियर है, कितना जाएगा? 5 सत्ते 35 जाएगा। अब कार्य दोस्तों आपके पास कितना बचा करने के लिए? 35 तक जब कट गया तो एक कार्य ही तो बचा। इसे करने के लिए कौन आएगा? ए आएगा। जिसने कार्य आरंभ किया है वही तो आएगा। ये कितना करता है एक दिन में? 3 करता है। तो कितना बच गया दोस्तों ये? 1/3। लेकिन दोस्तों ये अभी आपका आंसर नहीं है, मैं बता दूं आंसर नहीं है। क्यों नहीं है? देखिए यहां पर दोनों का मिला के, दोनों का मिला के 2 दिन का काम 5 है, ये 2 दिन का है। अगर ये एक दिन का काम होता हमारा, एक दिन का, तो एक दिन का दोनों को मिला के यहीं पर 3 और 2 5, 5 से 36 में भाग दे देते अगर एक दिन का काम होता तो। लेकिन ये 2 दिन का है तो यहाँ पर दोस्तों इसका डबल नहीं कर देंगे, 7 दूनी का 14, 14 सही 1/3, ये होगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। बात आई दोस्तों समझ में? अगर ये हमारा एक दिन का काम होता 5 तो यही आंसर था, लेकिन ये 2 दिन का काम है तो जो हमारा आता है शेष उसमें 2 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। बात आ गई दोस्तों समझ में? आप कहेंगे इसमें क्यों नहीं किया? इसमें नहीं करेंगे दोस्तों, इसमें नहीं करेंगे क्योंकि हमारा एक काम तो बचेगा ना। ठीक है, 35 तक ही तो कटा, 35 तक कट गया, 7 पच्चे 35, तो 7 का क्या कर देंगे डबल 14, एक काम बचेगा, उसे करने के लिए कौन आएगा? आपका ए आएगा। एक दिन में 3 काम करता है तो 14 सही 1/3 हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर, पहला ऑप्शन। उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी की समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, यदि किसी संख्या में 21 जोड़ा जाए तो वह अपनी तिगुनी संख्या से 7 कम हो जाती है, वह संख्या कितनी है? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ऐसा प्रश्न आपको कभी भी मिलेगा तो गो थ्रू ऑप्शन सबसे अच्छा मेथड होता है करने का, ठीक है। किसी संख्या में मान लेते हैं 14 में, कितने में दोस्तों, मान लेते हैं 14 में कितना जोड़ा जाए, 21 जोड़ा जाए, तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, 35 हो जाएगा। किसी संख्या में 21 जोड़ा जाए तो मान लीजिए 14 में 21 जोड़ दे कितना हो जाएगा, 35 हो जाएगा। फिर क्या कह रहा है, वह अपनी तिगुनी संख्या से 7 कम है। अब 14 की तिगुनी संख्या दोस्तों कितनी हो जाएगी, 14 का तिगुनी कर देंगे, 14 तिहाई कितना हो जाएगा, 42 हो जाएगा। तो ये जो 35 आया है ये क्या 42 से 7 कम है? तो 42 में से आप 7 घटा दीजिए 35 आ जाएगा, तो इसका मतलब 7 कम है। तो पहला ही ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। आप दूसरा ऑप्शन ले सकते हैं, मान लीजिए 16 ले लेते हैं और इसमें 21 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, 37 हो जाएगा। और 16 का मल्टीप्लाई 3 से तिगुनी संख्या कह रहा है ना, तिगुनी से 7 कम है, 16 ते कितना हो जाएगा, 48। तो क्या 48 से 7 कम है आपका 37? 7 कम नहीं है दोस्तों, ये तो ज़्यादा है, 11 कम बैठ रहा है। हमको क्या चाहिए, 7 कम। तो जो हमने पहला ऑप्शन देखा था, जो पहला देखा था 14, 14 में 21 जोड़ा 35 और तिगुनी संख्या कितनी है 42, तो 42 से आपकी 7 कम हो रही है 35, तो यही हो जाएगा सही आंसर पहला ऑप्शन। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु को 5% हानि की अपेक्षा 15% लाभ पर बेचा जाता है तो विक्रेता को 400 रुपये अधिक मिलते हैं, वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? दोस्तों क्वेश्चन बहुत अच्छा पूछा गया है। देखिए कोई भी वस्तु होगी, कितनी होगी दोस्तों, 100% होगी। उसे क्या करते हैं, 5% की हानि पर बेचते हैं पहले, तो इसका मतलब कितने बेचेंगे, 95% में। फिर क्या कह रहा है, 5 पर हानि की अपेक्षा 15% लाभ पर, तो 15 का मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, 115 हो जाएगा। क्लियर है, 100 में 15 जोड़ेंगे 115 हो जाएगा। और यहाँ पर क्या होता है, विक्रेता को 400 रुपये अधिक मिलते हैं जब 5% हानि की अपेक्षा, मतलब 95% की अपेक्षा वो 115 में बेचता है तो कितने रुपए अधिक मिलते हैं, 400 रुपये अधिक। लेकिन आप यहाँ देखेंगे कि कितने परसेंट अधिक में बेच रहा है, 95% की अपेक्षा 115 में बेच रहा है, कितने अधिक में बेच रहा है, आप कहेंगे 20% अधिक में बेच रहा है। तो यहाँ पर बेच रहा है 20% अधिक में, यहाँ बेच रहा है 400 रुपये अधिक में, तो 20% बराबर दोस्तों 400 हो जाएगा। क्लियर है। जब 20% बराबर 400 तो पूछ रहा है क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब 100% का मान, तो 20 बराबर 400 दोस्तों, तो 100% बराबर कितना हो जाएगा, 400 बटे में कितना आ जाएगा, 20 गुने 100।
काट दो इसे, 20 से कटेगा 100 दोस्तों आपका 5 बार में, और 400 का मतलब 5 से कर देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा 2000। ये हो जाएगा क्रय मूल्य वस्तु का, और यही हो जाएगा आपका आंसर पहला ऑप्शन। क्लियर है? मैं उम्मीद करता हूं सभी को ये क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखिए इसको और शॉर्ट तरीके से कैसे कर सकते हैं। कभी भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिया जाए, हानि की अपेक्षा लाभ या लाभ की अपेक्षा हानि, कभी भी ऐसा क्वेश्चन दिया जाए हमेशा याद रखना हानि और लाभ, एक जगह हानि है एक जगह लाभ है। कभी भी ऐसा क्वेश्चन मिले एक जगह हानि हो एक जगह लाभ, दोनों को जोड़ दीजिए। दोनों को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा दोस्तों 20 हो जाएगा। कितने रुपए की बात कर रहा है, 400 की बात कर रहा है, तो 400 लिखेंगे और मल्टीप्लाई कर दीजिए 100 से क्रय मूल्य निकालने के लिए। कटा देंगे दोस्तों 5 बार, 400 का मल्टी 5 में 2000 आ गया दोस्तों आपके क्वेश्चन का आंसर। क्लियर है? ये तो मैंने आपको पूरा अच्छे तरीके से क्लियर करके बताया ताकि कोई भी डाउट ना रहे। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 200 लीटर के मिश्रण में 30% एल्कोहल है, घोल में कितना एल्कोहल और मिला दिया जाए ताकि एल्कोहल की मात्रा घोल में 50% बन जाए। देखिए दोस्तों एल्कोहल की मात्रा पहले कितनी है, 30% है, क्लियर है। बाद में कितनी बन जाए एल्कोहल की मात्रा, कितनी बन जाए, 50% बन जाए। पहले 30% है, कितनी बन जाए, 50%। तो परसेंट में कितनी बढ़ रही है, 20% बढ़ रहा है एल्कोहल। परसेंट में कितना मिला रहा है, 20% मिला रहा है परसेंट में। समझ में आ गई दोस्तों बात। अब देखिए टोटल कितना है आपके पास मिश्रण, 200 लीटर का है। समझ में आ गई बात। यहाँ परसेंट में कितना मिला रहा है, 20, तो यहाँ 20 रख दीजिए। क्लियर है। मात्रा बाद में कितनी बन जाए, 50, बटे में 50 रख दो, बस आ गया दोस्तों आपके क्वेश्चन का आंसर। जीरो से आप यहाँ पर एक जीरो कटा दीजिए, 5 से कटाएंगे 5 चौके 20, 4 का मल्टीप्लाई करेंगे 20 में कितना हो जाएगा 80। तो देखिए यहाँ पर क्या करें, एल्कोहल की मात्रा कितनी मिला दी जाए, 80 लीटर मिला दी जाए, कितना हो जाएगा 80 लीटर और मिलाना है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। सबसे अच्छा तरीका बता रहा हूं दोस्तों, मिश्रण के मैंने और भी वीडियो बनाए हैं, लगभग मिश्रण चैप्टर कंप्लीट मैंने करा दिया है। अगर आपको वीडियो देखने हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, मिश्रण का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, सभी प्रकार के क्वेश्चन मिल जाएंगे। और ये प्रश्न आपको बहुत अच्छे तरीके समझ में आ गया होगा। जब पहले एल्कोहल की मात्रा 30 है, बाद में कितनी बन जाए 50, 30 से 50 बन जाए, कितनी बढ़ेगी, 20 बढ़ेगी। जो टोटल है हमारे पास 200, उसमें 20 का गुना कर दिए, जितना बन जाए, जितना बनाने के लिए कह रहा है उससे भाग दे दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को ये क्वेश्चन अच्छे तरीके समझ में आ गया होगा। जितने भी क्वेश्चन कराए हैं सभी आपको पसंद आए होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।